हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? दोस्तों आज अपन बात करेंगे seed के बारे में और seed का एक टॉपिक हमारा seed germination, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितनी भी एग्जाम होती है यहां से क्वेश्चंस पुट अप होते हैं, क्योंकि seed का जो germination है टू टाइप्स का, एपीजियल एंड हाइपोजियल, इसमें ना बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है, बिकॉज यहाँ पर जो एग्जाम्पल होते हैं उनमें कंफ्यूजन ज्यादा रहता है। उस कंफ्यूजन को अपन दूर करेंगे कि एपीजियल क्या होता है, हाइपोजियल क्या होता है, एपीजियल में कौन-कौन से एग्जाम्पल आते हैं, हाइपोजियल में कौन-कौन से क्रॉप या कौन-कौन से एग्जाम्पल पुटअप होते हैं, seed क्या है, seed का germination किस प्रकार से होता है, हम प्लांट को देखकर या कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एपीजियल है या फिर हाइपोजियल है। तो इसको अपन बहुत अच्छे तरीके से देखने वाले हैं दोस्तों। लेकिन उम्मीद है मुझे कि ये वाला लेक्चर आपको जरूर समझ में आएगा, लेकिन लास्ट तक जरूर देखना इसको। ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग में देखा और ठीक है कि साहब अच्छा है समझ में पूरा गया, नहीं दोस्त, इसको लास्ट तक देखना है और वीडियो को शेयर भी जरूर करना है। जो दोस्त नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको करंट से रिलेटेड जो भी एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन है वो यहां पर आपको दी जाती है। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं यहाँ पर seed के बारे में। तो देखिएगा दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि यहां पर यदि मैं seed की बात करूं कि भाई seed क्या है, seed क्या है, व्हाट इज seed, तो seed में अपन बात करें कि भाई एक परिपक्व जो बीजांड होता है, परिपक्व बीजांड की यदि मैं बात करूं कि ओवेरी के अंदर एक होता है अंडाशय, तो उस अंडाशय से क्या बनता है, एम्ब्रियो बनता है। अंडाशय से, ओवेरी से क्या बनता है, एम्ब्रियो। तो परिपक्व बीजांड को अपन क्या कहते हैं, बीज कहते हैं। अब भूमि के अंदर हमने बीज को लगाया, क्या लगाया भाई, भूमि के अंदर हमने बीज को लगाया। अब भूमि के अंदर बीज को तो लगा दिया, लेकिन उसको कौन सी वो तीन अनुकूल परिस्थितियां चाहिए, जब वो मिलती है तब ही बीज का क्या होता है, germination होता है। दोस्तों नमी, ताप, वायु, नमी, ताप, वायु, ये तीन अनुकूल परिस्थितियां मिलती है तभी seed का germination होता है। यदि तीनों में से एक की भी कमी हो जाती है तो कभी भी seed का germination नहीं होता है। अब देखते हैं कि seed में कौन-कौन से पार्ट होते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, यहां पर आपको मैं थोड़ी सी इंफॉर्मेशन बता दूं, जानकारी के लिए बता दूं। देखो डायग्राम इसको देखते हैं, यहां पर देखिएगा seed में मोस्टली थ्री पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट है यहां पर एम्ब्रियो, फर्स्ट कौन सा है यहां पर एम्ब्रियो, जिसको अपन कहते हैं भ्रूण। सेकंड है यहां पर सीड कोट, जिसको कहते हैं बीजावरण। क्या कहते हैं भाई, बीजावरण। इसके अलावा एक आता है एंडोस्पर्म, जिसको कहते हैं अपन भ्रूण पोष, और इसको अपन और क्या कहते हैं, इसको कहते हैं स्टोरेज फूड। मतलब ये हुआ कि जो भ्रूण है ना भाई, अंकुरण किसका होगा, भ्रूण का होगा भाई, अंकुरण किसका होगा, भ्रूण का होगा। तो अंकुरण के समय यहां पर भ्रूण को खाना कौन देगा, एम्ब्रियो को फूड कौन देता है, यहां पर एंडोस्पर्म देता है। मतलब भ्रूण पोष मतलब भ्रूण पोष, पोष का मतलब पोषण, मतलब खाना। कौन देता है? भ्रूण को पोषण देता है, एंडोस्पर्म देता है, यहां से मिलेगा। ऐसा थोड़ी है कि भाई बीज को हमने लगा दिया और उसको दे दिया कि ले भाई तू नाइट्रोजन इतनी ले ले, फास्फोरस इतनी ले ले, पोटास इतनी ले ले, ऐसा थोड़ी होता है। तो भ्रूण का खाना भ्रूण के आसपास ही होता है, उसकी जो रसोई घर है, उसका जो किचन है ना, वो उसके पास में होता है, तुरंत खाना बना लेता है, खा लेता है। और सीड कोट, भाई बीज का यहां पर सुरक्षा कौन करेगा? सीड कोट, मतलब सीड को कोट पहना दिया जाता है और उसकी सुरक्षा करता है सीड कोट। किसकी? भ्रूण की, एम्ब्रियो की सुरक्षा करता है सीड कोट। तो मोस्टली थ्री पार्ट्स होते हैं यहाँ पर, सीड कोट, एम्ब्रियो और एंडोस्पर्म, ठीक है। और इसको तीन अनुकूल परिस्थितियां चाहिए, नमी, ताप, वायु। दोस्तों नमी उर्दू का शब्द है, शुद्ध हिंदी होता है इसका आर्द्रता। मैं बेसिकली यहां पर बात करूं कि आर्द्रता का मतलब तो हो गया कि भाई बीज के ऊपर अपन थोड़ा सा पानी का छिड़काव भी कर सकते हैं, इसका मतलब ये थोड़ी है कि उसको पानी मिल गया, ये नहीं है। आपने इलेवंथ और ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में स्टडी किया होगा कि बीज को 12 से 24 घंटे तक पानी में भिगोते हैं, बिकॉज वहां पर तीन अनुकूल परिस्थितियों में हमने उसको एक अनुकूल परिस्थिति दे दी। अब जब उस वाले बीज को हम भूमि के अंदर लगाएंगे तो वो फास्ट तरीके से जर्मिनेट हो जाएगा, बिकॉज वहां पर उसको वाटर तो हमने पहले दे दिया। अब उसको क्या क्या चाहिए? ताप और वायु। वायु ऑक्सीजन, ताप उस खाना बनाएगा। तो जल्दी या फास्ट तरीके से जर्मिनेट क्यों होगा? क्योंकि हमने उसको वाटर तो पहले दे दिया। वाटर पहले देते हैं तो उसका germination फास्ट होता है, राइट, इसीलिए उसको 12 से 24 घंटे तक भिगोते हैं। दूसरी बात आपको मैं ये बताऊं कि बीज को अंकुरित होने के लिए जरूरी नहीं है कि उसको मिट्टी चाहिए, मिट्टी की कोई जरूरी नहीं है, बिना मिट्टी के भी germination हो जाता है बीज का। कैसे भाई? बीज के ऊपर आपने पानी छिड़का और उसको एक गीले कपड़े में बांध दिया, पैक कर दिया, तो उससे भी बीज का क्या हो जाता है? अंकुरण हो जाता है, राइट। जैसे आपने चने भिगोए, मूंग भिगोई और भिगोने के बाद उसको निकालकर पानी से बाहर रख देते हैं, जैसे वायु मिलती है, ताप मिलता है, थोड़ा सा टेम्परेचर मिलता है, तो वहां पर आपने देखा होगा कि बीज का अंकुरण हो जाता है, एम्ब्रियो या फिर या वहां से प्लूम स्टेम निकल जाता है। तो जरूरी नहीं है कि बीज को अंकुरित होने के लिए मिट्टी ही चाहिए, मिट्टी की कोई आवश्यकता नहीं दोस्तों, ठीक है। तो यहां पर इसमें तीन अनुकूल परिस्थितियां हमने देखी और बीज के मोस्टली कौन से पार्ट होते हैं वो हमने स्टडी किया। नेक्स्ट अपन इसमें देखते हैं कि दोस्तों, अच्छा यहां पर क्वेश्चन पुटअप यह होता है कि साहब घर पे बात करें तो भाई बीज का अंकुरण हो जाता है, लेकिन जो माल गोदाम होते हैं जहां पर बीज को स्टोरेज किया जाता है वहां पर बीज का अंकुरण क्यों नहीं होता? तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि वहां पर बीज की सुरक्षा के लिए गामा किरणों का प्रयोग करते हैं। उन गामा किरणों के प्रयोग के कारण ही बीज का माल गोदामों में कभी भी germination नहीं होता। इसके अलावा बीज को फास्फोरस की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि बीज में जड़ें मजबूत करना है तो उसको फास्फोरस देना पड़ेगा। यदि फास्फोरस नहीं दी तो पौधा कमजोर हो जाएगा, बिकॉज वहां पर रूट्स का सही तरीके से निर्माण नहीं होता, तो फास्फोरस की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है। इसके अलावा यहां पर अपन देखें कि सीड में कौन-कौन से पार्ट होते हैं, तो एक तो होता है टेस्टा, एक तो कौन सा होता है? टेस्टा। टेस्टा को अपन कौन सा भाग कहते हैं? टेस्टा को कहते हैं बाहरी भाग। जो बीज का बाहरी भाग है दोस्तों उसको क्या कहते हैं? टेस्टा। और जो बीज के अंदर वाला भाग होता है उसको क्या कहते हैं? कोटिलेजम। ये कौन सा भाग है भाई? आंतरिक भाग। देखो seed का जो germination है वो कोटिलेडोन पे डिपेंड है दोस्तों। इस वर्ड को थोड़ा सा देख लेना क्योंकि इसी पे आगे अपन देखने वाले हैं। अब देखो यहां पर जब बीज का germination होता है, अच्छा ये क्या था? ये भ्रूण था। ये क्या था भाई? भ्रूण। जब बीज को तीनों अनुकूल परिस्थितियां मिलती है तो बीज का वहां पर क्या होता है? अंकुरण होता है। और ध्यान रखना दोस्तों, अंकुरण के समय सबसे पहले कौन सा पार्ट यहां पर जर्मिनेट होता है? यहां पर जर्मिनेट होता है रेडिकल रूट। कौन सा होता है भाई? रेडिकल रूट जर्मिनेट होता है। इसके बाद में प्लूम स्टेम होता है। कौन होता है भाई? प्लूम स्टेम होता है, राइट। तो ये तो कौन सा भाग आ गया? रेडिकल रूट हो गया। और ये ऊपर जो आपने देखा है जिसको अपन एपिकोटाइल के नाम से भी जानते हैं या फिर अपन इसको प्लूम स्टेम भी कहते हैं। तो अंकुरण के समय सबसे पहले जड़ें निकलती है, उसके बाद में प्लूम स्टेम, मतलब पहले जड़ का निर्माण होता है और फिर इसके बाद में तने का निर्माण होता है। फिर बात करें कि साहब ये माइक्रोपाइल क्या है। माइक्रोपाइल में देखा होगा कि यहाँ पर एक पोर है छोटा सा। दोस्तों यदि मैं चने की बात करूं, ग्राम, जिसको दलहनी फसलों का राजा भी कहा जाता है, किंग्स ऑफ पल्स क्रॉप, आप जरूर देखना ये प्रैक्टिकली कि जो चना होता है ना, चना, ठीक है, तो चने की जो चोंच होती है बेसिकली अपन देखें तो जस्ट उसके नीचे वाले भाग में छोटा सा पोर होता है, उस पोर से चने के अंदर पानी एंट्री करता है। आपने देखा होगा कि जब हम चने को भिगोते हैं, पानी में डालते हैं तो फूल जाता है। फूलता कैसे है? जब उसके अंदर पानी जाएगा तभी तो फूलेगा। फूलता कैसे कि वहां पर एक माइक्रोपाइल होता है, छोटा सा पोर होता है, उस पोर से पानी एंट्री करता है और एंट्री करने के बाद पानी भाई अंदर जाएगा, उसके बाद चना क्या होता है? फूल जाता है। चना ऐसे फूलता है दोस्तों, ठीक है ना। तो माइक्रोपाइल होता है एक छोटा सा पोर जिसमें से वाटर एंट्री करता है, उसके बाद यहां पर चना क्या होता है दोस्तों? फूल जाता है, राइट। ये इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन थी। चलिए आगे चलते हैं, अब देखते हैं इसके टाइप्स। फर्स्ट है एपीजियल एंड सेकंड है हाइपोजियल। दोस्तों एपीजियल को अपन क्या कहते हैं? ऊपरी भूमिक। क्या कहते हैं भाई? इसको हिंदी में कहते हैं ऊपरी भूमिक। इसको क्या कहा हमने? ऊपरी भूमिक। हाइपोजियल को क्या कहा? अधोभूमिक। देखो क्वेश्चन में आंसर है ऊपरी भूमिक मतलब ऊपर, अधोभूमिक मतलब नीचे। इसमें देखो एपी है ना, एपी वर्ड, एपी वर्ड का मतलब होता है दोस्तों, यहां पर मैं बात करूं तो अबाउ, एपी का मतलब अबाउ और जीएल का मतलब होता है अर्थ। इसके अलावा यहां पर हाइपो का मतलब यदि बात करें तो इसका मतलब होता है दोस्तों यहां पर बिलो।
मतलब नीचे। तो जब एपीजेल में अंकुरण होता है तो इसमें जो कोटिलेडोन है वो भूमि के बाहर होता है। यहाँ पर डायग्राम को आप आराम से देखिएगा, डायग्राम यदि आपके समझ में आ गया तो कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट नहीं होगी। देखो इसमें जब अंकुरण होता है तो अंकुरण के समय जो कोटिलेडोन है ना, ये कोटिलेडोन ये भूमि के कहां होता है, बाहर होता है। ध्यान रखना दोस्त, ध्यान से सुनना, इसमें कोटिलेडोन भूमि के बाहर आ जाता है, लेकिन इसमें देखिएगा कि हाइपोजेल में अंकुरण के समय कोटिलेडोन भूमि के अंदर ही रह जाता है, इसमें भूमि के बाहर आता है। अब दोस्तों आपके मन माइंड में क्वेश्चन आएगा कि सर ये बाहर ये कैसे आता है और ये भूमि के अंदर क्यों रह जाता है, इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि इसमें जो प्लूम स्टेम होता है ना, जो प्लूम स्टेम कौन सा, ये वाला हिस्सा, ये प्लूम स्टेम इसको भूमि के मिट्टी से ये क्या करता है, ये प्लूमल को, प्लूम है ना, प्लूम स्टेम, ये मिट्टी से बाहर धकेलता है। कौन? एपिकोटाइल। कौन करता है भाई? एपिकोटाइल। ये वाला स्टेज ना, ये वाला स्टेज, ये क्या है? प्लूम स्टेम, जो कि मैंने अभी लास्ट टाइम में आपको डायग्राम में बताया। इस प्लूम स्टेम की लंबाई ज्यादा होती है बजाय किसके, यहां पर एपीजेल के बजाय। कंपैरिजन करें एपीजेल और हाइपोजेल में तो प्लूम स्टेम की हाइट यहां पर आपको ज्यादा मिलेगी। यह भूमि के बाहर क्यों नहीं आता, यह भूमि के अंदर क्यों रह जाता है, यहां पर देखिएगा भाई, यहां पर तो सीधी सी बात है कि कोटिलेडोन भूमि के बाहर आता है। क्यों? क्योंकि कोटिलेडोन को जब भूमि से ऊपर धकेल दिया जाता है तो इसकी लंबाई समान रहती है और ये इसमें क्या होता है, इसमें ये जल्दी विकसित होता है। जल्दी विकसित होने के कारण, जल्दी विकसित क्या होता है, प्लूम स्टेम। इसमें प्लूम स्टेम विकसित नहीं हुआ, इसमें प्लूम स्टेम जल्दी विकसित हो गया। यदि यहाँ पर कंफ्यूजन रहता है तो वीडियो को थोड़ा आगे पीछे करके जरूर देख लेना आप, ठीक है ना। तो इसमें कोटिलेडोन भूमि के अंदर रहता है, इसमें कोटिलेडोन भूमि के बाहर रहता है। अब देखना भाई, इसमें ये क्या है भाग, ये seed कोट है, इसको अपन क्या कह सकते हैं, seed कोट, राइट। ये क्या है यहाँ पर, लीफ, ये क्या यहाँ पर लीफ। इसमें अंकुरण के समय seed कोट बाहर निकलता है और इसमें अंकुरण के समय पत्तियां बाहर निकलती है। दोस्तों ये सबसे बड़ा डिफरेंस है, राइट। इसमें पत्तियां क्यों निकली, इसका कारण क्या है वो देखना। इसमें बीज पत्र भूमि के अंदर होते हैं, इसमें बीज चोल की जो भित्ति है ना, बीज चोल की भित्ति, इसमें पानी का अवशोषण अधिक होता है और पानी का अधिक अवशोषण होता है तो ये जो बीज चोल है ना, ये फट जाती है और बीज चोल फट जाती है दोस्तों तो पत्ती बाहर निकल जाती है। ध्यान रखना दोस्तों, यहां पर क्या होता है कि पानी का अधिक अवशोषण होता है, पानी का अधिक अवशोषण होता है तो बीज जो चोल है जो फट जाता है और बीज चोल के फट जाने से पत्ती कहां पर निकल जाती है दोस्तों, बाहर निकल जाती है। उम्मीद आपको ये डिफरेंस समझ में आ गया। एपीजेल में अंकुरण के समय seed कोट बाहर निकलता है, लेकिन हाइपोजेल में seed कोट बाहर नहीं निकलता, एपिकोटाइल अंदर ही रहता है, इसमें पत्तियां बाहर निकलती है। ये सबसे बड़ा डिफरेंस है। यहां पर आपको मैं समझा देता हूं, देखो डायग्राम को देखो। हाइपोजेल में जो एपिकोटाइल है, कोटिलेडोन अंदर कैसे रहता है, इसके ऊपर प्रेशर कैसे लगता है, पत्तियां बाहर कैसे निकलती है, आप डायग्राम को देख लीजिएगा। यहां पर।
देखा दोस्तों इसमें ये हाइपोजियल टाइप है। इसमें आपने एक चीज नोटिस की कि इसमें जो कोटिलेडोन है वो भूमि के अंदर है, क्योंकि यहाँ पर जब प्रेशर लगता है किस पर, यहाँ पर कोटिलेडोन भूमि के अंदर क्यों है, क्योंकि यहाँ पर पहले प्लूम स्टेम का निर्माण ज्यादा हो जाता है। प्लूम स्टेम मतलब तना। तो आपने देखा होगा कि इसमें सीड कोट ना निकल के पत्तियाँ बाहर निकलती है, यह हाइपोजियल का टाइप है दोस्तों, ठीक है। अब देखिएगा, मैं थोड़ा सा शॉर्ट आपको बता देता हूँ। शॉर्ट क्या है कि भाई साहब यहाँ पर दोनों में अपन क्या लगाते हैं, seed लगाते हैं। यहाँ पर क्या लगाते हैं भाई, seed लगाते हैं। और seed के germination के टाइम यहाँ पर देखना मोस्ट इंपोर्टेंट क्या है कि सीड कोट यदि बाहर निकलता है, पहले यहाँ पर क्या निकलता है इसमें, सीड कोट। सीड कोट को क्या कहते हैं यहाँ पर, बीज पत्र कहते हैं, राइट। यदि बीज पत्र या सीड कोट बाहर निकलता है तो अंकुरण कौन सा होता है, एपीजियल। और यहाँ पर देखिएगा मोस्ट इंपोर्टेंट, यदि अंकुरण के समय पत्तियाँ निकलती है, क्या निकलती है यहाँ पर, लीफ। क्या निकलती है भाई, लीफ। यदि पत्तियाँ अंकुरण के समय निकलती है तो अंकुरण कौन सा होता है, हाइपोजियल। सबसे बड़ा डिफरेंस है दोस्तों, यदि अंकुरण के समय सीड कोट निकलता है तो एपीजियल, और अंकुरण के समय पत्तियाँ निकलती है तो वहाँ पर germination कौन सा होता है, हाइपोजियल होता है। ऐसा क्यों हुआ, ये कोटिलेडोन के कारण हुआ, जो कि मैंने लास्ट टाइम आपको बताया है, राइट। अब देख लो भाई, यहाँ पर जब पौधे को प्रकाश मिलता है तो पत्तियाँ किस प्रकार से निकलती है, आप डायग्राम को देख लीजिएगा यहाँ पर, मोस्ट इंपोर्टेंट देखिएगा, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जैसे ही पौधे को यहाँ पर, सॉरी देखो यहाँ पर जैसे ही लाइट मिल रहा है, प्रकाश मिल रहा है, टेम्परेचर मिल रहा है इसको, तो उसी प्रकार यहाँ पर देख सकते हैं आपकी पत्तियाँ अलग-अलग तरीके से यहाँ पर निकल पा रही है। डायग्राम को आराम से देखिएगा, जैसे सूर्य भगवान इसको दे रहा है, खाना पीना दे रहा है, खाना पीना मिल रहा है, देखो पत्तियाँ निकल रही है आराम से। या आप ये पूछोगे सर ये किसका पेड़ है, तो भाई ये पेड़ ही है, किसका नहीं है, या आप तो खुद ही आइडेंटिफाई कीजिए, ठीक है। अब देखो एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं कि एपीजियल में एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, तो इसमें सभी खरीफ वाली दलहनी फसलें आती है, सभी खरीफ वाली दलहनी फसलें आती है, राइट। और इसमें सभी रब्बी वाली दलहनी फसलें आती है, सभी रब्बी वाली दलहनी फसलें, राइट। एग्जाम्पल की बात करें तो देखो भाई एग्जाम्पल देख लो यहाँ पर, इसमें कौन कौन से एग्जाम्पल आते हैं, इसमें आते हैं मूंग, मोठ, उड़द, मूंग, मोठ, उड़द, अरहर, इसके अलावा अरंडी, इसके अलावा लौकी, इसके अलावा ककड़ी, काको ले आयो काकड़ी, इसके अलावा इमली भी ले सकते हैं इसमें, इमली, इमली खट्टी मीठी, इसके अलावा पपाया भी ले सकते हैं, और इसके अलावा खीरा। ये सभी एग्जाम्पल आते हैं, लेकिन इसमें एक अपवाद आता है दोस्तों, कौन सा? इसमें ऐसे अपवाद और ऐसे अरहर। ध्यान रखना, अरहर खरीफ सीजन की क्रॉप है, लेकिन इसमें अंकुरण कौन सा होता है दोस्त? यहाँ पर हाइपोजेल होता है। यही तो क्वेश्चन पुटअप करता है। क्वेश्चन पुटअप किस प्रकार से करता है कि भाई खरीफ वाली फसलों में कौन सा अंकुरण होता है? एपीजेल। लेकिन अरहर आपको दे दे तो आपके माइंड में है कि सर अरहर तो खरीफ सीजन की क्रॉप है, लेकिन मैंने आपको बताया कि ऐसे अपवाद, ऐसे अरहर, और अरहर में कौन सा germination होता है यहाँ पर हाइपोजेल, राइट। इसमें देख लीजिएगा एग्जाम्पल कौन कौन से होते हैं अभी। इसमें देखो, इसमें आते हैं भाई मटर, मसूर, चना, इसके अलावा राजमा, आम हो गया, और इसके अलावा मूंगफली, ठीक है। इसमें गवार भी नोट कर लेना। तो ये अंकुरण के प्रकार इसमें हो गए, लेकिन इसमें भी एक अपवाद है। कौन सा अपवाद है? यहां पर अपवाद की यदि बात करें तो अपवाद आता है इसमें राजमा। भाई राजमा रबी सीजन की क्रॉप, बट इसमें अंकुरण कौन सा होता है? इसमें अंकुरण होता है एपीजेल। दोस्तों यही तो क्वेश्चन पुटअप करेगा आपको एग्जाम में कि राजमा रबी सीजन की क्रॉप है, लेकिन जस्ट अपोजिट काम हो रहा है, इसमें अंकुरण कौन सा है? हाइपोजेल, सॉरी एपीजेल। अरहर खरीफ सीजन की है, लेकिन इसमें अंकुरण कौन सा हो रहा है? एपीजेल। तो आपको क्वेश्चन किस प्रकार से पुटअप करता है कि खरीफ वाली फसलों में कौन सा अंकुरण होता है, रबी वाली फसलों में कौन सा अंकुरण होता है। आपको डायरेक्ट एग्जांपल दे दे कि भाई मूंग में किस प्रकार का अंकुरण होता है तो एपीजेल, लेकिन अरहर दे तो हाइपोजेल, राजमा एपीजेल, लेकिन आपको आम दे या फिर मटर, मसूर या चना, ग्राम जिसको कहते हैं, उसमें अंकुरण होता है हाइपोजेल। तो एग्जाम्पल देके भी क्वेश्चन पुटअप कर सकता है या फिर सीजन देके भी आपको क्वेश्चन पुटअप कर सकता है। तो दो-, दोस्तों ये थी छोटी सी जानकारी टाइप्स ऑफ germination के बारे में मैंने आपको बताया। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वाला लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा, उम्मीद है समझ में भी आया होगा। यदि अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। नेक्स्ट लेक्चर आपको किस पे चाहिए वो भी आप कमेंट करके बताएं, और वीडियो को शेयर जरूर करें, और जो लोग नए हैं चैनल पर वो सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहाँ पर करंट अफेयर से रिलेटेड भी आपको जानकारी दी जाती है जो भी एग्रीकल्चर की होती है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।